हेलो स्टूडेंट्स, आज की क्लास में हम articles के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट बातें जानेंगे। तो ये तो हम सब जानते हैं कि ए एन दा को हम इंग्लिश में article कहते हैं। इनमें से ए एन इंडेफिनिट articles होती हैं और दा जो होता है ये डेफिनेट article होती है, ठीक है। और हम सब ये भी जानते हैं कि जो ए एन दा ये जो तीन शब्द हैं जिनको हम articles कहते हैं, इनका प्रयोग हम किसी न किसी नाउन के साथ करते हैं, ठीक है। ना हम इन शब्दों का प्रयोग एडजेक्टिव के साथ करते हैं, ना प्रीपोजिशन, मतलब किसी और पार्ट ऑफ स्पीच के साथ नहीं करते, बल्कि नाउन के साथ करते हैं। ये बात अलग है कि अगर उस नाउन से पहले कोई एडजेक्टिव है तो भी हम article यूज़ कर सकते हैं, लेकिन article जहाँ पर भी हम यूज़ कर रहे हैं तो उस article के बाद नाउन का आना ज़रूरी है, ठीक है। बगैर नाउन के हम किसी भी article का यूज नहीं करते हैं। तो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट तो ये है जो हम सबको पता होना चाहिए। अब मैं आपको इस वीडियो में articles के बारे में कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ, लेकिन मैं भले ही यहाँ इस इन्फॉर्मेशन को बेसिक इन्फॉर्मेशन कह रहा हूँ, लेकिन ये इन्फॉर्मेशन article सीखने में काफ़ी मदद करने वाली है, मतलब ये बहुत ही इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन होने वाली है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले तो हम देखते हैं articles के बारे में टू बेसिक रूल्स। तो सबसे पहला रूल क्या कहता है कि we use the before a noun, singular, plural और countable, when our listener or reader knows which particular person, things etcetera we are talking about. देखिए, हमने कोई नाउन यूज़ किया, ठीक है। अब वो नाउन सिंगुलर भी हो सकता है, प्लूरल भी हो सकता है और अनकाउंटेबल भी हो सकता है, ठीक है। ये जो हमने नाउन यूज़ किया, इस नाउन के द्वारा हम अपने लिसनर या रीडर को हम किसी पर्टिकुलर पर्सन के बारे में बताएंगे या किसी थिंग के बारे में बताएंगे। लेकिन अगर इस पर्टिकुलर पर्सन या थिंग्स के बारे में अगर हमारा लिसनर जानता है या हमारा रीडर जानता है कि हम किस पर्टिकुलर पर्सन या थिंग के बारे में बता रहे हैं, तो हम उस नाउन से पहले हम the article का यूज करेंगे, ठीक है। जैसे एग्जांपल देखिए, I went to the doctor yesterday. अब यहाँ पर देखिए डॉक्टर से पहले द लगा हुआ है, तो यहाँ पर ये सेंटेंस मैंने जब लिखा है तो इसका मतलब यहाँ पर आ, मेरा कहने का मतलब क्या है कि यहाँ पर मेरा जो लिसनर है, जो मेरे सेंटेंस को सुनेगा, जो लिसनर है, इसका मतलब वो जानता है कि मैं किस डॉक्टर की बात कर रहा हूँ, ठीक है। अगर मैं ये कहता हूँ मेरे लिसनर को I went to the doctor yesterday, तो इसका मतलब मेरी बात को सुनने वाला जो लिसनर है उसे पता है कि मैं किस डॉक्टर की बात कर रहा हूँ, ठीक है। लेकिन अगर मुझे लगता है कि उसको नहीं पता है कि किस डॉक्टर के पास मैं गया था, तो यहाँ पर फिर मैं इंडेफिनिट article यूज़ करूँगा, I went to a doctor yesterday. Next example देखिए, have you repaired the watch, क्या तुमने वॉच रिपेयर कर दी है। तो यहाँ पर भी देखिए ये नाउन है वॉच, इससे पहले मैंने डेफिनेट article यूज़ किया है। तो यहाँ पर भी मैं अपने लिसनर को एक वॉच के बारे में बता रहा हूँ। तो यहाँ पर जब मैंने दा यूज़ किया है तो इसका मतलब मेरा लिसनर जानता है कि मैं किस घड़ी की, किस वॉच की बात कर रहा हूँ।
उसके बाद है could you pass me the salt क्या आप साल्ट मुझ तक पास कर सकते हैं? तो मैं यहाँ पर अपने लिसनर से रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि वो मुझे साल्ट पास कर दे। तो यहाँ पर देखिए साल्ट से पहले मैंने दी article यूज़ किया है, ये डेफिनेट article है। तो यहाँ पर डेफिनेट article यूज़ मैंने इसलिए किया है क्योंकि मैं जानता हूँ कि मेरा लिसनर जो है उसे पता है कि मैं किस साल्ट के बारे में बता रहा हूँ या कौन सा साल्ट मुझे चाहिए। तो इस तरह से हम, अगर हम किसी नाउन का ज़िक्र करते हैं, वो नाउन कुछ भी हो सकता है, सिंगुलर भी हो सकता है, प्लूरल भी हो सकता है, अनकाउंटेबल भी हो सकता है, ठीक है। अगर हम इस नाउन का यूज़ करते हैं कोई पर्सन या किसी थिंग के बारे में बताने के लिए और हमारा लिसनर जो है इस पर्टिकुलर जो भी पर्सन या थिंग है जिसके बारे में हम बता रहे हैं या जिस पर्सन या थिंग को बताने के लिए हमने जो नाउन यूज़ किया है, तो इस पर्सन या थिंग के बारे में अगर स्पीकर हमारा जो लिसनर है वो जानता है तो हम उस पर्सन या थिंग से पहले डेफिनेट article अर्थात दा का यूज़ करते हैं। एक और एग्जांपल देखिए, जैसे I am going to the post office. अगर मैं कहता हूँ I am going to the post office, इसका मतलब है मेरा लिसनर जानता है कि मैं किस पोस्ट ऑफिस की बात कर रहा हूँ, क्योंकि यहाँ पर पोस्ट ऑफिस से पहले देखिए डेफिनेट article लगा है दा, ठीक है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट रूल है, ये हम सबको पता होना चाहिए। उसके बाद एक और एग्जाम्पल देखते हैं, I did not like the film, मुझे फिल्म अच्छी नहीं लगी। तो यहाँ पर देखिए फिल्म से पहले डेफिनेट article लगा है दा। तो यहाँ पर भी मेरे कहने का मतलब यहाँ पे क्या है, ये दा मैंने क्यों लगाया यहाँ पर फिल्म से पहले, कि मैं जानता हूँ कि मेरा जो लिसनर है जो मेरी बात को सुन रहा है उसे पता है कि मैं किस फिल्म की बात कर रहा हूँ, ठीक है। तो इस तरह से जब भी हम किसी पर्टिकुलर पर्सन या थिंग को बताने के लिए कोई नाउन यूज़ करते हैं तो वो नाउन भले ही सिंगुलर हो, प्लूरल हो या अनकाउंटेबल हो, हम उससे पहले डेफिनेट article का यूज़ करते हैं। अगर हमारा जो रीडर है या हमारा लिसनर है वो जानता है कि हम किस पर्सन या थिंग की बात कर रहे हैं। उसके बाद है when our listener or reader do not know which particular person or things etcetera we are talking about. अब अगर हमारे लिसनर या रीडर को नहीं पता है कि हम किस पर्टिकुलर पर्सन या थिंग की बात कर रहे हैं, तो हम जिस पर्टिकुलर पर्सन या थिंग को बताने के लिए हमने कोई नाउन यूज़ किया है तो उस नाउन से पहले हम क्या करेंगे, तो अब सबसे पहले हम ये देखेंगे कि वो नाउन जो है वो सिंगुलर काउंटेबल नाउन है। तो अगर वो सिंगुलर काउंटेबल नाउन है तो हम उस नाउन से पहले ए या एन का प्रयोग करेंगे। जैसे a thief broke into my house yesterday. अब यहाँ पर मैंने देखिए थीफ से पहले ए article का यूज़ किया है। यहाँ पर ये जो थीफ है ये एक सिंगुलर काउंटेबल नाउन है। तो यहाँ पर मैंने ए article इसलिए यूज़ किया है क्योंकि मेरे लिसनर को नहीं पता है कि मैं किस चोर की बात कर रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर इंडेफिनेट article का यूज हुआ है। नेक्स्ट देखिए I need an envelope. यहाँ पर भी एनवेलप एक सिंगुलर काउंटेबल नाउन है और मेरे लिसनर को नहीं पता है कि मैं कौन से एनवेलप की बात कर रहा हूँ, तो यहाँ पर भी देखिए ये यहाँ पर इंडेफिनेट article का यूज किया गया है। तो अगर मेरे लिसनर को या रीडर को नहीं पता है कि मैं किस पर्टिकुलर पर्सन या थिंग की बात कर रहा हूँ, तो वहाँ पर मैं ये देखूँगा कि जो नाउन है वो मेरा सिंगुलर काउंटेबल नाउन है। अगर वो सिंगुलर काउंटेबल नाउन है तो मैं ए या एन में से कोई article यूज़ करूँगा।
लेकिन अगर मेरा noun plural plural countable noun है या अनकाउंटेबल नाउन है तो मैं कोई article वहाँ पे यूज़ नहीं करूँगा। जैसे she has afraid of rats तो यहाँ पर देखिए ये प्लूरल काउंटेबल नाउन है, ठीक है? She has afraid of rats लेकिन मेरे लिसनर को नहीं पता है मैं किन रैट्स की बात कर रहा हूँ तो यहाँ पर ज़ीरो article है, कोई article नहीं है। नेक्स्ट देखिए आई नीड हेल्प तो यहाँ पर भी देखिए ये अनकाउंटेबल नाउन है। तो यहाँ पर भी नहीं पता है कि भाई किस हेल्प की बात हो रही है तो यहाँ पर भी देखिए कोई article नहीं लगा है। तो सबसे पहले तो मैं ये देखूँगा कि मैं जिस नाउन का ज़िक्र कर रहा हूँ उस नाउन के बारे में आ, मेरा लिसनर जानता है कि नहीं जानता है। मेरा लिसनर या रीडर अगर उस नाउन के बारे में जानता है, मुझे लगता है कि मेरे लिसनर को या रीडर को जिस नाउन के बारे में मैं बता रहा हूँ उस नाउन के बारे में उसको ऑलरेडी पता है, तो मैं उस नाउन से पहले डेफिनेट article अर्थात दा का यूज़ करूँगा। और अगर मेरे लिसनर को ये बात नहीं पता है, मुझे लगता है कि मेरा लिसनर नहीं जानता है कि मैं जिस नाउन का जिक्र कर रहा हूँ उसे उसको पता है, तो मैं वहाँ पर ये देखूँगा कि मेरा जो नाउन है, जो मैं नाउन यूज़ कर रहा हूँ वो सिंगुलर काउंटेबल है या प्लूरल काउंटेबल है या अनकाउंटेबल है। अगर सिंगुलर काउंटेबल है तो मैं ए या एन में से एक article यूज़ करूँगा, ठीक है। अगर मेरा नाउन प्लूरल काउंटेबल है या अनकाउंटेबल नाउन है तो मैं वहाँ पर कोई article यूज़ नहीं करूँगा। उसके बाद है, हम जब भी article का यूज़ करते हैं तो हम कुछ गलतियाँ कर बैठते हैं। तो यहाँ पर मैं आपको बताने वाला हूँ four common mistakes to be avoided while using articles, कि जब भी हम articles यूज़ करते हैं ए एन द, तो चार ऐसी common mistakes होती हैं जो अक्सर हमसे हो जाती हैं, जो हमें नहीं करनी चाहिए। तो आइए अब वो देखते हैं। तो सबसे पहले मिस्टेक देखिए क्या है, सबसे पहला पॉइंट हमें क्या याद रखना है कि जब भी हम कोई प्लूरल नाउन यूज़ करते हैं या अनकाउंटेबल नाउन यूज़ करते हैं तो हमें कभी भी ए या एन का यूज़ नहीं करना चाहिए, ठीक है। ये अपने दिमाग में बैठा लीजिए कि जब भी हम कोई प्लूरल काउंटेबल नाउन यूज़ करेंगे या अनकाउंटेबल नाउन यूज़ करेंगे तो हम कभी भी ए या एन का प्रयोग नहीं करेंगे। जैसे children are playing in the garden, अब यहाँ पर देखिए चिल्ड्रन ये एक प्लूरल काउंटेबल नाउन है, इससे पहले हमने कोई ए एन या कोई भी मतलब ए या एन का प्रयोग नहीं किया है, ठीक है। तो यहाँ पर अगर आप लिखेंगे ए चिल्ड्रन तो फिर ये गलत हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए water is essential for life, यहाँ पर देखिए वाटर जो है एक अनकाउंटेबल नाउन है, इससे पहले भी हमने देखिए कोई ए एन का प्रयोग नहीं किया है। यहाँ पर भी आप जो है अगर लिखते हैं ए वाटर तो फिर ये गलत हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर जो ये प्लूरल या कोई अनकाउंटेबल नाउन है, जो प्लूरल काउंटेबल नाउन है या अनकाउंटेबल नाउन है कोई भी, तो उससे पहले आप डेफिनेट article यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। वहाँ पर द article तो यूज हो जाएगा, लेकिन द article भी तभी यूज होगा जब वहाँ पर उस नाउन को डिफाइन किया गया होगा, मतलब उसकी पहचान बताई गई होगी, ठीक है। अगर मैं इस सेंटेंस को ऐसे लिखता हूँ the water in this pool is polluted, तो यहाँ पर देखिए मैंने लिखा the water in this pool, इस पूल का पानी। तो मैं जनरली पानी का जिक्र नहीं करूँ, मतलब जो वाटर है उसको मैं इन जनरल यूज नहीं कर रहा हूँ, बल्कि मैं पूल के पानी के बारे में बता रहा हूँ, तो वहाँ पर मैं द वाटर कहूँगा, ठीक है। तो इस तरह से हम जो हम प्लूरल नाउन यूज़ करेंगे, कभी भी अगर अनकाउंटेबल नाउन यूज़ करेंगे तो उनसे पहले हम ए या एन का प्रयोग कभी नहीं करेंगे। डेफिनेट article द का प्रयोग हो सकता है, लेकिन द का प्रयोग भी तभी होगा जब वो प्लूरल नाउन या वो अनकाउंटेबल नाउन डिफाइन किया गया होगा, मतलब वो पर्टिकुलराइज्ड किया गया होगा। ठीक है, चलिए अब दूसरी कॉमन मिस्टेक देखते हैं जो हमसे हो जाती है। तो देखिए, अगर हम किसी भी सिंगुलर या प्लूरल या अनकाउंटेबल नाउन को यूज़ कर रहे हैं, लेकिन हम इन नाउन्स का प्रयोग अगर इन जनरल कर रहे हैं, मतलब सामान्य रूप से इनका यूज़ कर रहे हैं, तो हम इन नाउन से पहले द article का यूज़ नहीं करेंगे। फिर सुन लीजिए, अगर हम कोई सिंगुलर नाउन यूज़ कर रहे हैं, कोई प्लूरल नाउन यूज़ कर रहे हैं या कोई अनकाउंटेबल नाउन यूज़ कर रहे हैं, लेकिन इन नाउन्स का प्रयोग हम इन जनरल कर रहे हैं, इन जनरल मतलब सामान्य रूप से, हम किसी पर्टिकुलर के बारे में नहीं बता रहे बल्कि सामान्य रूप से बता रहे हैं, इन जनरल इनका यूज़ कर रहे हैं, तो हम डेफिनेट article द का यूज़ कभी नहीं करेंगे। जैसे एग्जांपल देखिए, elephants are very big animals. यहाँ पर कहा गया है जो एलिफेंट्स होते हैं वो बिग एनिमल्स होते हैं, तो सभी एलिफेंट्स बिग बिग एनिमल्स होते हैं। यहाँ पर हम किसी पर्टिकुलर एनिमल के बारे में तो बता नहीं रहे, तो यहाँ पर जो एलिफेंट्स है ये इन जनरल यूज़ किया जा रहा है, सामान्य रूप से यूज़ किया जा रहा है, और ये प्लूरल काउंटेबल नाउन है, तो यहाँ पर हम द एलिफेंट्स नहीं कह सकते। ठीक है, तो ये द एलिफेंट्स अगर आप कहेंगे तो ये गलत हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, पेट्रोल इज़ एक्सपेंसिव. तो यहाँ पर जो पेट्रोल है ये इन जनरल यूज़ किया जा रहा है, सामान्य रूप से यूज़ किया जा रहा है ये वर्ड। इससे पहले भी हम जो है द पेट्रोल मतलब द लगा के और द पेट्रोल नहीं बना सकते यहाँ पर, ये यहाँ पे अनकाउंटेबल नाउन है। नेक्स्ट देखिए, लाइफ इज़ कॉम्प्लिकेटेड. यहाँ पर जो लाइफ वर्ड है ये भी एक इन जनरल यूज़ किया जा रहा है, सामान्य रूप से यूज़ किया जा रहा है, तो इससे पहले भी हम द नहीं लगाएंगे, हम इसको अगर ऐसे लिखेंगे द लाइफ इज़ कॉम्प्लिकेटेड तो फिर ये गलत हो जाएगा। उसके बाद माय सिस्टर लव्स हॉर्सेज. तो यहाँ पर जो हॉर्सेज हैं ये प्लूरल काउंटेबल नाउन है और यहाँ पर भी हॉर्सेज का यूज़ यहाँ पे इन जनरल किया जा रहा है, मतलब सामान्य रूप से किया जा रहा है। यहाँ पर हम किसी पर्टिकुलर हॉर्सेज की बात नहीं कर रहे हैं, तो यहाँ पर भी द article हम नहीं लगाएंगे, हम ऐसे नहीं कह सकते my sister loves the horses. चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है, अगर हम कोई नाउन यूज़ कर रहे हैं और उस नाउन से पहले अगर माई लिखा हुआ है या दिस लिखा हुआ है या कोई दूसरा और डिटर्मिनर लगा हुआ है, तो हम उस नाउन से पहले जो है articles नहीं लगाएंगे। ठीक है, जैसे I have done my work, तो यहाँ पर देखिए वर्क नाउन है, इससे पहले माई ऑलरेडी लगा हुआ है, तो यहाँ पर आप द माई वर्क नहीं कहेंगे। ठीक है, अगर आप ऐसे लिखते हैं द माई वर्क तो फिर ये गलत हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, आई लाइक दिस शर्ट, तो यहाँ पर देखिए शर्ट से पहले दिस लगा हुआ है, तो इस दिस से पहले अगर आप द लगाएंगे या कोई और article लगाएंगे तो फिर गलत हो जाएगा। नेक्स्ट है, जब भी हम कोई सिंगुलर काउंटेबल नाउन यूज करते हैं तो उसको हम अकेला यूज कभी भी नहीं करेंगे। ठीक है, जब भी हम कोई सिंगुलर काउंटेबल नाउन यूज करते हैं तो या तो हम उससे पहले कोई article लगाएंगे या कोई दूसरा डिटर्मिनर लगाएंगे। ठीक है, तो हमेशा याद रखिए कि don't use singular countable nouns alone without an article और अदर डिटर्मिनर। कहने का मतलब यहाँ पे यही है कि जब भी हम कोई सिंगुलर काउंटेबल नाउन यूज़ करें तो उससे पहले या तो कोई article लगाएं या कोई दूसरा डिटर्मिनर ज़रूर लगाएं। सिंगुलर काउंटेबल नाउन को अकेला अगर आप यूज़ करेंगे तो हमेशा गलत होता है।
जैसे हमें कोई, जैसे हमें लिखना है बुक तो हम ए बुक लिख सकते हैं, द बुक लिख सकते हैं, माई बुक लिख सकते हैं, दिस बुक लिख सकते हैं, एनी बुक लिख सकते हैं, ईदर बुक लिख सकते हैं, एवरी बुक लिख सकते हैं, लेकिन हम केवल बुक नहीं लिख सकते। ठीक है, जैसे अगर मैं कहता हूँ ही रोट बुक, तो ये सेंटेंस गलत हो जाएगा, क्योंकि बुक मैंने यहाँ पे एक सिंगुलर काउंटेबल नाउन यूज़ कर दिया और बुक से पहले मैंने कोई भी डिटर्मिनेंट नहीं यूज़ किया, ना कोई article यूज़ किया। तो जब भी हम सिंगुलर काउंटेबल नाउन यूज़ करते हैं तो सिंगुलर काउंटेबल नाउन को हम अकेला कभी नहीं छोड़ते हैं। सिंगुलर काउंटेबल नाउन से पहले कोई ना कोई डिटर्मिनर या कोई ना कोई article हम जरूर यूज़ करते हैं। जैसे मैंने यहाँ पे बुक का एग्जांपल दिया, तो अगर आप बुक यूज़ करते हैं, बुक नाउन यूज़ करते हैं, ये सिंगुलर काउंटेबल नाउन है बुक, तो इससे पहले आप कोई भी article लगा दीजिए, कोई भी डिटर्मिनर लगा दीजिए। ठीक है, ये कोई मैटर नहीं करता है कि रिक्वायरमेंट के अनुसार आप कोई डिटर्मिनर लगा दीजिए, कोई article लगा दीजिए, लेकिन आप केवल बुक नहीं लिख सकते हैं। ठीक है, कुछ और एग्जाम्पल देखिए, my grandmother told me a story, तो यहाँ पे देखिए सिंगुलर काउंटेबल नाउन है स्टोरी, इससे पहले ए article लगाओ। यहाँ पर अगर आप लिखते हैं my grandmother told me story, तो ये गलत हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर देखिए स्टोरी एक सिंगुलर काउंटेबल नाउन है और इसको हम बिना article के या बिना डिटर्मिनर के नहीं छोड़ते हैं। ठीक है, तो हमें यहाँ पे इसके साथ कोई article लगाना पड़ेगा ए स्टोरी। नेक्स्ट देखिए कमल इज ए स्टूडेंट, तो यहाँ पर देखिए स्टूडेंट एक सिंगुलर काउंटेबल नाउन है, तो यहाँ पर इससे पहले ए article का यूज हुआ है। अगर आप इसको ऐसे लिखते हैं कमल इज स्टूडेंट, तो फिर ये गलत हो जाएगा, क्योंकि स्टूडेंट जो होता है एक सिंगुलर काउंटेबल नाउन होता है और हम सब जानते हैं कि सिंगुलर काउंटेबल नाउन को बिना article के हम यूज नहीं करते हैं, तो हमें लिखना पड़ेगा ए स्टूडेंट। नेक्स्ट है, अगर हम कोई सिंगुलर काउंटेबल नाउन यूज कर रहे हैं तो हम उस सिंगुलर काउंटेबल नाउन से पहले ए या an article का यूज करते हैं, लेकिन कब करते हैं? जब वो सिंगुलर काउंटेबल नाउन किसी की जॉब बता रहा हो, ठीक है, या फिर व्हाट क्लास, ग्रुप और टाइप समबडी और समथिंग बिलोंग्स टू, मतलब कोई व्यक्ति वह वस्तु किसी क्लास या ग्रुप या किसी टाइप से बिलोंग करता हो, या फिर हम कोई वस्तु यूज कर रहे हैं, मतलब हमने ये सिंगुलर काउंटेबल नाउन यूज़ किया, इस नाउन का हमने यूज़ किस लिए किया, अगर हम कुछ ऐसा मीनिंग कन्वे करना चाहते हैं तो हम उससे पहले ए या an article का यूज करते हैं। जैसे ही इज़ ए डेंटिस्ट, वो एक डेंटिस्ट है, तो यहाँ पे देखिए डेंटिस्ट से पहले ए article का यूज़ किया। यहाँ पर ये जो डेंटिस्ट है ये ही की जॉब बता रहा है, तो यहाँ पर हम ऐसे नहीं कह सकते ही इज़ डेंटिस्ट, ठीक है, ये इसका प्रोफेशन है, इसकी जॉब है। तो यहाँ पर जॉब बताने के लिए देखिए यहाँ पे ए article का यूज़ किया गया है, ठीक है। और ए और एन में तो आप डिफरेंस जानते होंगे, अगर हम कोई सिंगुलर काउंटेबल नाउन लिखते हैं और अगर उसका उच्चारण जो है वो वाउल साउंड से होता है तो हम an article का यूज़ करते हैं। अगर उस सिंगुलर नाउन का जो सिंगुलर काउंटेबल नाउन है उसका उच्चारण अगर कॉन्सोनेंट साउंड से होता है तो उससे पहले हम ए article का यूज़ करते हैं। अगर हम डेंटिस्ट लिखते हैं तो डेंटिस्ट जो है वो डै से शुरू होता है और डै जो होता है वो ये एक कॉन्सोनेंट साउंड होती है, ठीक है, व्यंजन ध्वनि होती है, तो इससे पहले हम ए article का यूज़ करेंगे। उसके बाद है I am a musician, तो यहाँ पर मैं बता रहा हूँ कि मैं किस क्लास या ग्रुप से बिलोंग करता हूँ, म्यूजिशियन से, तो यहाँ पर देखिए ए article का यूज़ किया है। यहाँ पर भी जब हम इसको प्रोनाउंस करते हैं म्यूजिशियन को तो मैं, मैं एक कॉन्सोनेंट साउंड है, व्यंजन ध्वनि है, तो इससे इसलिए हमने इससे पहले ए article का यूज़ किया है।
नेक्स्ट है I used my shoe as a hammer. अब मैं यहाँ पे बता रहा हूँ कि मैंने शू का यूज़ किस लिए किया, ठीक है। ये लास्ट पॉइंट देखिए, what we use something for, मतलब हमने कोई वस्तु यूज़ की और किस लिए की, किस पर्पज़ से की, हैमर के पर्पज़ से। मैंने अपना जूता लिया और जूते से मैंने वो काम किया जो मैं हैमर से करता हूँ। तो यहाँ पर देखिए जो हैमर है, इससे पहले हमने ए article का यूज़ किया है, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको ध्यान रखनी है, काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। article सीखने के लिए ये चीज़ें आपको बहुत मदद करेंगी। तो कैसा लगा ये वीडियो? अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching this video, happy learning, bye bye.